स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों 2023 स्टार्ट होने वाला है और आपने अपने लिए कोई ना कोई गोल ज़रूर सोचा होगा। बहुत सारे लोग निवेश प्लान भी करते हैं और लोगों की सोच भी अलग-अलग होती है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो हर महीने थोड़े-थोड़े पैसे निवेश करके अपने लिए एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, या फिर बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो एक बार लमसम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, या फिर बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने पैसे को एक बार निवेश करके उस पर हर महीने एक आमदनी शुरू करके अपने पैसे को भी ग्रो करना चाहते हैं। तो दोस्तों आज हम आपके लिए टाटा का एक ऐसा ही फंड लेकर आए हैं जिसमें 2023 में अगर आप निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप हर महीने पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये की एक आमदनी शुरू कर सकते हैं। और दूसरा बेनिफिट ये कि यहाँ पर आप जो पैसा निवेश करेंगे वो पैसा भी बढ़कर करीब तीन करोड़ इकहत्तर लाख निन्यानवे हज़ार छियासठ रुपये हो जाएगा। या फिर वो लोग जो हर महीने ज़्यादा पैसे नहीं मात्र बारह सौ पचास रुपये हर महीने निवेश करते हैं तो वो भी इस फंड से करीब एक करोड़ दस लाख रुपये तक का फंड बना सकते हैं। या फिर दोस्तों अगर आप बैंक एफडी की तरह लमसम पैसा निवेश करना चाहते हैं तब भी आप इस फंड के अंदर मात्र पैंसठ हज़ार रुपये का निवेश करके अपने लिए पचपन लाख अस्सी हज़ार रुपये तक का फंड बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जब निवेश करने की बात आती है तो आपको हमेशा एक ऐसा विकल्प चूज़ करना चाहिए जहां पर आप निवेश करके महंगाई को भी बीट कर सकें और अपने पैसे को भी बढ़ा सकें। क्योंकि बैंक एफडी की बात करें या फिर post office की या फिर एलआईसी की स्कीमों की, तो इसके अंदर भी आपको अब ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है क्योंकि रिटर्न आपको वहाँ पर बहुत ज़्यादा कम मिलता है। लेकिन दोस्तों टाटा का जो फंड हम लेकर आए हैं, अगर हम उसके ऑल टाइम के रिटर्न की बात करें तो इस फंड ने शानदार तौर पर 16.23% का रिटर्न दिया है। अगर हम सिर्फ पिछले पाँच साल की बात करें तब भी इस फंड का रिटर्न 13.27%, अगर हम पिछले सिर्फ तीन साल की बात करें तब भी इस फंड ने 18.64%, दोस्तों अगर एक साल की बात की जाए तो 13.39% और लास्ट छः महीने की बात करें तब भी इस फंड ने 20.46% का रिटर्न दिया है। फंड का नाम है Tata large and mid cap fund direct plan growth. दोस्तों म्यूचुअल फंड स्कीमों के अंदर आप तीन तरह से निवेश कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो एक बार पैसा निवेश करके swp plan के तहत हर महीने एक इनकम शुरू करके अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो लमसम बैंक एफडी की तरह पैसा निवेश करके भी अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो हर महीने आप थोड़े बहुत पैसे निवेश करके भी एसआईपी के थ्रू एक बड़ा फंड बना सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर scheme के फंड साइज़ की, तो यहाँ पर लोगों ने करीब तीन हज़ार छः सौ पचानवे करोड़ रुपए का निवेश किया हुआ है। scheme की रेटिंग की अगर बात करें तो वो भी बढ़िया है। अगर हम मिनिमम की बात करें तो एसआईपी के थ्रू आप डेढ़ सौ रुपये और लमसम पाँच हज़ार रुपये से निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू की बात की जाए तो यह है फोर हंड्रेड रुपीज़, यानी कि आप जो पैसे निवेश करेंगे और जो भी करंट एनएवी का प्राइस होगा उस वक्त उसी के हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी। अगर हम दोस्तों बात करें यहाँ पर होल्डिंग एनालिसिस की, तो यहाँ पर इक्विटी के अंदर 92% पैसा यूज़ किया गया है और 7% पैसा कैश में यूज़ किया गया है। सेक्टर लोकेशन की अगर बात करें तो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर 29% पैसा, अदर सेक्टर के अंदर 15.9 परसेंट, सर्विसेज के अंदर 10.5 परसेंट, कंज्यूमर स्टेबल के अंदर 8.8 परसेंट, एनर्जी सेक्टर के अंदर 7 परसेंट, कैपिटल गुड्स और टेक्नोलॉजी के अंदर भी करीब 7 परसेंट पैसा यूज़ किया गया है। अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो ICICI bank, Reliance industry, Varun beverage, State Bank of India, HDFC bank, इस तरह के टोटल 42 स्टॉक्स हैं जहां पर पैसा निवेश किया गया है। अगर हम बात करें एक्सपेंस रेशियो यानी इस म्यूचुअल फंड scheme के खर्चे की, तो ये भी कम है 0.90% का। अगर हम दोस्तों एग्जिट लोड की बात करें तो 12% है, लेकिन यहाँ पर अगर आप पैसा निकालते हैं एक साल से पहले तब, लेकिन एक साल के बाद अगर आप पैसा निकालते हैं तो यहाँ पर सिर्फ एक परसेंट एग्जिट लोड आपको देना होता है। अगर टैक्स की बात करें तो यहाँ पर अगर आप दोस्तों एक साल से पहले पैसा निकालते हैं तो आपको पंद्रह परसेंट टैक्स देना होता है, लेकिन अगर आपके एक साल के बाद पैसा निकालते हैं तो यहाँ पर आपको टेन परसेंट टैक्स देना होता है अगर आपके पास रिटर्न एक लाख रुपये से ज़्यादा हुआ है तब। फंड मैनेजमेंट पर नज़र डालें तो चंद्र प्रकाश पदियार 2018 से और मीता सेठी 2019 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। टाटा म्यूचुअल फंड हाउस की अगर हम बात करें तो A U M asset under management करीब छियासी हज़ार पाँच सौ बयासी करोड़ रुपए है। इतने पैसे लोगों ने अलग अलग स्कीमों के अंदर टाटा म्यूचुअल फंड हाउस के साथ निवेश किए हुए हैं। फंड हाउस स्टार्ट हुआ था 1995 को और रैंक इंडिया में 14 नंबर पर है। दोस्तों इस फंड के अंदर अगर आप एक बार सत्रह लाख रुपए का निवेश करते हैं और हर महीने इनकम शुरू करते हैं पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये की, रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं सिक्सटीन परसेंट आने वाले टाइम में। दोस्तों इस पैसे को इस फंड के अंदर अगर आप 10 साल तक निवेश करके रखते हैं तो यहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से आपके बैंक खाते में करीब उन्नीस लाख चौदह हज़ार रुपये का पे आउट आ चुका होगा, यानी इतना अमाउंट आप रिसीव कर चुके होंगे अपने खाते में और आपके सत्रह लाख रुपये भी बढ़कर दस साल के अंदर इकतीस लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ उनसठ रुपये हो जाएंगे। अगर हम दोस्तों बात करें यहाँ पर बीस साल की तो पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से बीस साल में आपको अड़तीस लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये का पे आउट मिल जाएगा और आपके सत्रह लाख रुपये भी बढ़कर चौरानवे लाख तेईस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये हो जाएंगे। अगर हम दोस्तों बात करें यहाँ पर तीस साल की तो पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये इनकम के हिसाब से हर महीने जो आपको हो रही है सत्तावन लाख बयालीस हज़ार रुपये का आपको पे आउट मिल जाएगा और आपके सत्रह लाख रुपये भी बढ़कर तीन करोड़ इकहत्तर लाख नब्बे हज़ार छियासठ रुपये हो जाएंगे। इसी तरह दोस्तों इस फंड के अंदर अगर आप एक बार पैंसठ हज़ार रुपये का लमसम निवेश करते हैं और रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम में सिक्सटीन परसेंट का, अगर आप इस पैसे को दस साल तक निवेश करके रखते हैं इस फंड के अंदर तो आपको एस्टिमेट रिटर्न दो लाख इक्कीस हज़ार सात सौ तैंतालीस रुपये का मिल जाएगा, यानी कि आपके पैंसठ हज़ार रुपये बढ़कर दस साल में दो लाख छियालीस हज़ार सात सौ तैंतालीस रुपये हो जाएंगे। इसी तरह अगर हम दोस्तों बीस साल की बात करें तो बीस साल के टाइम पीरियड में आपके पैंसठ हज़ार रुपये पर ग्यारह लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ उनचास रुपये का रिटर्न मिल जाएगा, यानी आपके पैंसठ हज़ार रुपये बढ़कर बीस साल में बारह लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ उनचास रुपये हो जाएंगे। अगर हम दोस्तों तीस साल की बात करें तो आपके पैंसठ हज़ार रुपये पर तीस साल के अंदर पचपन लाख पंद्रह हज़ार दो सौ बयालीस रुपये का रिटर्न मिल जाएगा, यानी आपके पास 30 साल के बाद पचपन लाख अस्सी हज़ार दो सौ बयालीस रुपये होंगे। इसी तरह दोस्तों अगर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो आप मात्र बारह सौ पचास रुपये हर महीने निवेश करते हैं और रिटर्न आपको मिलता है सिक्सटीन परसेंट पर एनम का। दस साल के अंदर लगातार इस एस I P को आप कंटिन्यू करते हैं तो आप टोटल इसके अंदर बारह सौ पचास रुपये के हिसाब से डेढ़ लाख रुपये का निवेश करेंगे। इसमें रिटर्न आपको दो लाख बीस हज़ार पाँच सौ नवासी रुपये का मिल जाएगा, यानी दस साल के बाद आपके पास तीन लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ नवासी रुपये होंगे। दोस्तों अगर आप यहाँ पर इस एस I P को कंटिन्यू करते हैं बीस साल के लिए तो बारह सौ पचास रुपये हर महीने के हिसाब से टोटल आप तीन लाख रुपए का निवेश करेंगे। रिटर्न इसमें आपको अट्ठारह लाख छियासी हज़ार आठ सौ छब्बीस रुपये का मिल जाएगा, यानी बीस साल के बाद आपके पास इक्कीस लाख छियासी हज़ार आठ सौ छब्बीस रुपये होंगे। अगर हम दोस्तों तीस साल की बात करें तो बारह सौ पचास रुपये हर महीने के हिसाब से टोटल आप इसके अंदर चार लाख पचास हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। रिटर्न इसमें आपको एक करोड़ छः लाख अड़तीस हज़ार पचानवे रुपये का मिल जाएगा, यानी कि तीस साल के बाद आपके पास एक करोड़ दस लाख अट्ठासी हज़ार पचानवे रुपये होंगे। तो दोस्तों ये फंड उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जो एक बार लमसम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो हर महीने एक इनकम भी शुरू कर सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर आप एसआईपी के थ्रू भी पैसा निवेश करते हैं तो उससे भी आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।